नमस्कारम फिटनेस फ्रीक जरनी में आज हम बात करते हैं कि हम अपने हेल्थ के लिए क्या कर सकते हैं और हमारी हेल्थ इतनी ज़्यादा ज़रूरी क्यों है? हेल्थ से बहुत चीजें हमारी जूड़ी हुई है देखिए जीवन में इंसान के तीन चीजें बहुत ज़रूरी है एक तो हेल्थ एक तो दूसरे रिस्ते और पैसा जिसके लिए हम लोग मेहनत करते हैं अच्छी बात है पैसा बहुत ज़रूरी है आज कल पैसे से ही सारी चीजें उपलब्ध हैं और हमारे जीवन को आसान बनाता है पैसा लेकिन स्वास्त भी बहुत ज़रूरी है अगर आप स्वास्त रहोगे तभी आप अपने काम को बहुत अच्छे तरीके से कर पाओगे अपने रिस्तों को अच्छे तरीके से निभा पाओगे क्योंकि हर चीज पैसे पर डिपेंड हो गई है तो हेल्थ बहुत जरूरी है हेल्थ के लिए करना क्या है कि आपको हेल्धी डाइट लेनी है आपको एक्सरसाइज करना है और एक्सरसाइज भी सही तरीके से करना है यह नहीं कि हम गलत चलत exercise कर लिए उस स्थ होता क्या है कि हमारी health गड़ब्ड हो जाती है हम तो चले थे अच्छा करने और हो गया गड़बड उन फोहँ जरूरी है और रिष्ते बहुत जादा जरूरी यह तीनों चीजे बहुत जरूरी हैं लेकिन हो क्या रहा है कि हम इन तीनों चीजों में बैलेंस नहीं बना पा रहे हैं और लास्ट में सिर्फ पैसे को इतनी प्रायर्टी देने की चक्कर में अपनी हेल्थ को गड़बड कर ले रहे हैं लग रहा है कि हमारे पास बहुत ज़्यादा पैसा है तो हमें ना तो किसी की जरूरत है और ना तो हमें हेल्थ की जरूरत है लेकिन एक टाइम के बाद जब स्वास्त गड़बड हो जा रहा है तो उस समय सबसे ज़्यादा याद आती है रिष्टों की तोकि वो जो भावनाई जूड़ी होती है वो एक रिष्टों से ही आपको एक emotional attachment जो होता है वो आपके रिष्टे ही दे पाते हैं पैसे में तो आप किसी को रख लो कि चलो भाई तुम हमारी सेवा करो वो feeling ही आपको नहीं आएगी बस वही है कि आपने अपने रिष्टों को इतना खराब कर लिया है कि आप उनसे माफी भी मांग नहीं सकते आपको छोटे हो जाओगे तो ये एक अलग विस्थ है बस मेरे कहने का मतलब इतना है कि अपना स्वास्त बहुत उत्तम रखें जब आप स्वस्त रहेंगे तो जीवन आपको एक अलग आनंद देगा और स्वास्त गरवड हो गया तो पैसा भी रहेगा आप कुछ खाना चाहोगे नहीं खापा होगे तो फिर बेकार है ना खुद को कोसोगे कि हमने किया क्या आज कल हो क्या रहा है कि आदमी जब तक जवान है सब कुछ है पैसा कमाने के लिए अपने सरीर के साथ इतना खिलवार कर दे रहा है लेकिन बाद में उसको कोई ने कोई बीमारी पकड़ ले रही है फिर जो पैसा वो कमाया है सारा पैसा चला जा रहा है दवाई में ही और ऐसे वैसे खर्च हो जा रहा है तो इन सब चीजों से बचना चाहिए देखे एक होता है कि हम अपने गलत दिन चर्या से बीमार होते हैं हमारे ऐसे खान पान होते हैं उससे बीमार होते हैं और एक बीमारी आती है कि आपके बुरे कर्मों से, आपने बुरे कर्म किये हैं, तो आप बिमार पड़ोगे, वो भाई, ऐसे ही तो आपको परिसान करेगा, भाई, कर्म का फल कैसे मिलेगा, किसी न किसी तरीके से मिलेगा, लेकिन कोशिस ये करो कि आप खुद से बिमार ना हो, आप गलत चीजें मत ख खाओ जिसे आपकी हेल्थ फ़रक पड़े बाकि सुक दुख तो यह लगा ही रहता है तो दुख आए तो उसको अपना प्रारब्ध दिस्विकार करके उसको एक्सेप्ट करिए और आगे बढ़िए और कोशिस करिए कि स्वस्त रहिए तो आज की ब्लॉग में बस इतना ही तब तक के लिए बबाए